आज हम बनाएंगे पुआ। पुआ खाना तो लगभग सभी को बहुत पसंद होता है और ये खाने में बहुत स्वादिष्ट भी होता है और बनाने में तो बहुत ही आसान है। समय भी कम लगता है, झटपट बन के तैयार हो जाता है और आप इसे लंबे समय तक स्टोर करके भी खा सकते हैं। तो चलिए फिर आज की मज़ेदार resipi शुरू करते हैं। इसे बनाने के लिए मैंने यहाँ एक बोल ले लिया है, उसमें हम 1 कप मैदा डालेंगे। आपको जितना बनाना हो उतनी क्वांटिटी में सभी चीज़ों को ले लें। उसी कप से आधा कप सूजी डाल देंगे। अब हम इसमें 1/4 कप चीनी डाल देंगे। जितना आप मीठा पसंद करते हैं उतना चीनी डालें। साथ में हम दूध डाल देंगे। दूध डाल के हम इसमें बैटर बना लेंगे। इसका स्मूथ सा बैटर बना के तैयार कर लेंगे। आप इसका बैटर दूध से ही बनाएं तो पुए ज़्यादा स्वादिष्ट बनेंगे और अगर आपके पास दूध नहीं है तो पानी भी डाल सकते हैं, जो आपको पसंद हो। और ये देख सकते हैं मैंने इसका कितना स्मूथ सा बैटर बना के तैयार कर लिया। लम्स बिल्कुल भी नहीं है। बिल्कुल हमें पुए बनाने के लिए ऐसा ही बैटर चाहिए। बैटर हमारा तैयार है। अब हम इसे ढककर 15 मिनट के लिए रख देंगे ताकि अच्छे से सेट हो जाए। और पूरे 15 मिनट हो चुके हैं और सूजी भी बहुत अच्छे से फूल गई है। एक बार अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। अब हम इसमें थोड़े से कटे हुए ड्राई फ्रूट डाल देंगे। आप अपने मनपसंद के कोई भी ड्राई फ्रूट्स डाल सकते हैं जो आपको पसंद हो। थोड़ा सा दूध डाल देंगे क्योंकि बैटर बहुत ज़्यादा गाढ़ा लग रहा है। 1 पिंच के लगभग इसमें हम मीठा सोडा डाल देंगे, जिसे हम खाने वाला सोडा या बेकिंग सोडा भी बोलते हैं। अच्छी तरीके से सभी चीज़ों को मिक्स कर लेंगे। और पुआ बनाने के लिए बैटर तैयार हो गया है। फटाफट से हम पुए बना लेते हैं। पुआ बनाने के लिए मैंने एक पैन में तेल गरम कर लिया है। तेल अच्छे से गर्म हो गया। ऐसे कलछी से हम बैटर को उठाएंगे और एक कलछी हम तेल में ऐसे डालते जाएंगे। एक ही जगह पे आप इसे गिराते जाएं। और ये देख सकते हैं पुआ साइड से अच्छे से फूलने लगा है। ये बहुत अच्छे से फूलने लगेगा क्योंकि मैंने इसमें बेकिंग सोडा डाला है तो काफ़ी अच्छे से ये फूलने लगता है। और जब ये एक तरफ से लाइट गोल्डन ब्राउन हो जाए तब हम इसे पलट लेंगे। और ये देख सकते हैं एक तरफ से लाइट गोल्डन ब्राउन हो गया है। इसे हमें पलट पलट कर दोनों तरफ से गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई कर लेना है। और ये देख सकते हैं पुआ हमारा कितने अच्छे से फूल गया है। ये पुआ बहुत ही सॉफ्ट है अंदर से और ऊपर से बहुत ही क्रिस्पी है। और ये देख सकते हैं कितना अच्छा सा कलर आ गया। फटाफट से हम इसे निकाल लेंगे और हमें इसी तरीके से सभी पुआ को बना के तैयार कर लेना है। ऐसे इसे छन्नी पे निकाल लें ताकि एक्स्ट्रा तेल पैन में निकल जाए। और ये देख सकते हैं मैंने यहाँ सारा पुआ बना के तैयार कर लिया है। ये पुआ खाने में बहुत ही स्वादिष्ट है और बनाने में कितना आसान है आपने देखा ही। तो गाइज आप भी इस resipi को एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा और कमेंट करके हमें ज़रूर बताइएगा कि मेरी आज की resipi कैसी लगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो उसे लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और साथ में बेल आइकन पे भी प्रेस कर दीजिएगा ताकि मेरी आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। Thank you friend.